सत्रह अट्ठारह मई का समय और पाँच छः जून का समय फाइनेंस के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। पाँच छः जून का समय जो है ये जॉब, बिजनेस इत्यादि से आपको सफलता दिलाने वाला, इससे धन लाभ प्रदान कराने वाला रहेगा। चौबीस पच्चीस मई का समय ये स्टूडेंट्स और उनके एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बाईस तेईस मई का समय लव रिलेशन इत्यादि के लिए अच्छा रहेगा। उनतीस तीस मई का समय जिन बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें इस समय में रिश्ते प्राप्त होना, उनके लिए अच्छा जीवन साथी मिलना, जीवन साथी की तलाश पूरी होना और जो मैरिड है इस समय में अपने स्पाउस के साथ अच्छे वैवाहिक जीवन का आनंद प्राप्त कर पाएंगे। सत्ताईस अट्ठाईस मई का समय, ये समय आपको आपकी हेल्थ के लिए केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इसके बाद एक दो जून का समय, ये समय आपके कार्यों में ऑब्स्टेकल डालने वाला होगा। इसके बाद नौ दस जून का समय, ये समय आपका खर्चों से भरा हुआ रहेगा। नमस्कार, kumar Astro Science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मीन लगन के लिए पाइसिस एसेंडेंट्स के लिए पंद्रह मई से चौदह जून दो हज़ार तेईस तक के monthlyprediction के विषय में। ये जो समय रहने वाला है ये समय मीन लगन वालों के लिए अति उत्तम समय रहने वाला है। इस समय में धन की उन्हें पर्याप्त मात्रा में प्राप्तियां होना यहाँ पर देखा, देखा जा सकता है। इसके साथ साथ धर्म कर्म से रिलेटेड कार्यों को करने से उन्हें लाभ होना, इसके साथ साथ आ, कुछ भजन, मंत्र, कीर्तन इत्यादि का उच्चारण करने से उन्हें लाभ की प्राप्ति होना, प्रसादम इत्यादि मिलना, उसका भोग लगाना, अच्छे परिवार का सुख प्राप्त होना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके साथ साथ जो मार्केटिंग इत्यादि का कार्य करते हैं इस समय में उन्हें मार्केट में थोड़ा सा प्रयास अधिक करना पड़ेगा, परंतु लाभ अच्छा प्राप्त हो जाएगा। इसके साथ साथ जो पड़ोसी और सिबलिंग्स हैं थोड़े से ईगोस्टिक रह सकते हैं, तो उनकी ईगो से बचकर रहा जाए तो फ़ायदा होगा। इसके बाद इसके साथ साथ संतान के लिए आपको केयरफुल रहना चाहिए। इस समय संतान अगर कोई स्पोर्ट इत्यादि खेलती है तो उसे चोट इत्यादि लगने की संभावना बनती है। कुछ बच्चे साइकिलिंग करते हैं, स्पोर्ट खेलते हैं, तो उनके साथ रहा जाए ताकि उन्हें चोट खरोच इत्यादि लगने से बचाया जा सके। इसके साथ साथ स्टूडेंट के एजुकेशन के लिए आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा, उसकी एजुकेशन में कोई परेशानी दिखाई दे सकती है। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा इस समय में आपका कुछ धन आपका कुछ धन मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि के ऊपर खर्च होता रहेगा। इसके साथ साथ अगर आपका कुछ धन दंड, बंधन, कारागार इत्यादि चीज़ों के ऊपर भी खर्च हो सकता है, तो उन सब चीज़ों के लिए आप प्लान बनाकर रखेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। अब आगे मैं आपको डेट वाइज बताता हूँ किस डेट में क्या क्या कैसे कैसे घटित हो सकता है, उसके लिए आप प्लान बना करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। देखिए पंद्रह सोलह मई का समय, इस दिन आप काफ़ी खुश रहेंगे, आपका मन प्रसन्न रहेगा। आप कुछ ऐसी चीज़ों से अपना मन को परचेज करेंगे जिससे आप खुश रह सकें। मन काफ़ी खुश रहेगा, हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी, सही प्रकार से सुखों का अनुभव आप से प्राप्त कर पाएंगे। सत्रह अट्ठारह इस समय में आप पंद्रह सोलह मई में आप अपने ड्रेसिंग सेंस के ऊपर भी कुछ कार्य कर सकते हैं, कुछ वस्त्र इत्यादि परचेज कर ले, शूज चप्पल इत्यादि परचेज करें, हेयर स्टाइल इत्यादि चेंज करें, इस तरह की चीज़ों में आपको लाभ प्राप्त होने वाला, आप खुश रहेंगे। इसके बाद सत्रह अट्ठारह मई का समय, सत्रह अट्ठारह मई का समय जो रहेगा इस समय में आपको धन का लाभ होना, अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ होना, लिक्विड कैश इत्यादि इस समय में आपको काफ़ी मात्रा प्राप्त हो सकता है। इसके साथ साथ इस समय में धर्म कर्म करना, मंत्र उच्चारण करना इत्यादि चीज़ों से आपको लाभ मिलता दिखाई देता है।
उन्नीस बीस मई का समय जो रहेगा, ये समय मार्केटिंग वालों के लिए अच्छा रहने वाला है। मार्केटिंग में जाने से आपको लाभ होगा, परंतु प्रयास थोड़ा अधिक करना पड़ेगा। आपके क्लाइंट कस्टमर जो है थोड़ा सा ईगोस्टिक हो सकते हैं, तो इस समय में आपको प्यार से उन्हें डील करना होगा तो लाभ होगा। इसके साथ साथ इस समय में अगर आपने नौकर चाकर रख रखे हैं तो नौकर चाकर इस समय में अपनी ईगो में आकर के बात करेगा, तो आपको उसकी बात को नज़रअंदाज करना है या उससे प्यार से बात करेंगे तो नौकर चाकर का सुख आप प्राप्त कर पाएंगे। सिबलिंग्स हैं, आपके पड़ोसी हैं, इस समय भी ईगोस्टिक हो सकते हैं, उनसे भी आप बातचीत करते समय रिलेशन बढ़िया बनाने के लिए आप उनकी बातों को, कुछ बातों को नज़रअंदाज करें, कुछ बातों का यस और नो में जवाब दे करके बात खत्म करने का प्रयास करेंगे तो लाभदायी रहेगा। इसके बाद 21, 22, 23 मई का समय, तो यहाँ पर 22-23 मई का जो समय रहेगा, ये समय आपको लव रिलेशन इत्यादि बनाने के लिए उत्तम रहने वाला है। आपको इसे लव करते हैं, रिलेशन बनाना चाहते हैं, लव का इजहार करना चाहते हैं, उसके लिए उत्तम रहने वाला है। इसके साथ साथ इस समय में आप अपने घर, परिवार, अच्छे व्हीकल का सुख यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। माता पिता से रिलेशन अच्छे रहेंगे। आप इस समय पेट्स इत्यादि आपने पाल रखे तो उनके साथ भी एक आनंद और सुख का अनुभव आप प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में दिल के अंदर एक प्यार भरा मधुरता का संगीत आप बजते हुए देखेंगे। इसके बाद 24-25 मई का समय, ये समय स्टूडेंट्स के लिए अच्छा रहने वाला है। स्टूडेंट्स इस समय में एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म करेंगे, परंतु आपको अपनी संतान की हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहना चाहिए। उन्हें चोट इत्यादि लगने से बचाना चाहिए। अगर वे कोई स्पोर्ट इत्यादि खेलते हैं, साइकिलिंग इत्यादि करते हैं, तो इस समय में उनके चोट लगने की संभावना बनती है, तो उनकी चोट इत्यादि लगने से आपको बचाना नहीं, बचा कर रखना चाहिए, आपको उनके साथ रहना चाहिए। अगर बच्चे जिम इत्यादि जाते हैं तो जिम में भी उन्हें बोले कि थोड़ा सा केयरफुल रहे बच्चे और अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही वेट लिफ्टिंग करेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ इस समय में देखिए संतान को कंसीव कराने के लिए थोड़ी सी यहाँ पर परेशानी दिखाई देती है, परंतु अगर आप संतान को कंसीव कराना चाहते हैं तो किसी astrologer से अपने बर्थ चार्ट को एनालिसिस करा करके, दानपुर इत्यादि करके डॉक्टर से कंसल्ट करके चलेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ क्रिएशन आदि से रिलेटेड कार्य करते हैं तो क्रिएशन से रिलेटेड कार्यों के अंदर आप कार्य तो बहुत अच्छा करेंगे, परंतु आप थोड़े से एनर्जेटिक हो जाएंगे। बात करते करते एक अलग लहजे में बात कर देंगे, जिसकी वजह से आपको आपके क्रिएशन के कार्यों का लाभ सही से या उतना प्राप्त नहीं हो पाएगा जितना आपने आशा की थी। तो सब चीज़ों का ध्यान रखें। इसके बाद 26, 27, 28 मई का समय, तो यहाँ पर 27, 28 मई का समय जो रहेगा ये आपको आपकी हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में आपकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब हो सकती है। इस समय में आपको लोन इत्यादि कुछ लेना पड़ सकता है, या आपका कोई मित्र या फैमिली मेम्बर आपसे या कोई रिलेटिव आपसे कोई लोन की डिमांड कर दे। इसके साथ साथ अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी इत्यादि से रिलेटेड कार्य पेंडिंग है तो इस समय में आप उन कार्यों को निपटा सकते हैं। आप किसी अपने एडवाइज़र से बात करें, बात करके उनसे एडवाइस लेकर के आगे चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इस समय में एनिमी को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। एनिमी इस समय में आपको आ, हानि पहुंचाने की चेष्टा कर सकता है। इसके बाद में उनतीस तीस मई का समय, ये जो समय रहेगा, ये समय जो बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है, इस समय में उन्हें अच्छा रिश्ता आना और एक रिंग सेरेमनी जो होता है या रोका जिसे कहते हैं, इस समय में करने से लाभ प्राप्त होगा, अच्छा रिश्ता इस समय प्राप्त हो जाएगा। और जिनका विवाह हो चुका है वे इस समय में अपने जीवन साथी के साथ एक आनंददायी यादगार समय व्यतीत कर पाएंगे। अच्छे वैवाहिक जीवन का सुख उन्हें प्राप्त होगा। वह कुछ शॉर्ट टर्म की टूर ट्रैवल करने से भी लाभ प्राप्त हो सकता है। व्यापार व्यवसाय आपका अच्छा चलेगा और इस समय में इस समय आपका अच्छा रहेगा। इसके बाद इकतीस मई और एक दो जून का समय, तो यहाँ पर एक दो जून का समय जो रहेगा, ये समय आपके सभी कार्यों में ऑब्स्टेकल डालने वाला रहेगा। आप मान कर चले, रुकावटों या परेशानियों के बाद आपके कार्य पूर्ण होते दिखाई देंगे। इस समय में विशेष तौर से आपको अपने एनर्जी लेवल को बना करके रखना चाहिए और डीमोटिवेट नहीं होना चाहिए, हताश नहीं होना चाहिए। अगर आप इस तरीके से हताश होते हैं तो आपको किसी भी धार्मिक ग्रंथ को पढ़ना चाहिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप श्रीमद् भगवत गीता, रामायण, श्री रामचरितमानस, हनुमान चालीसा इत्यादि में से किसी का भी एक का पाठ करें। पाठ करने से आप देखेंगे आप सेल्फ मोटिवेट हो गए और अपने इस निगेटिव समय को भी आसानी से पार कर जाएंगे। अगर आपका आपके कुटुंब के सदस्यों से रिलेटेड या आपके स्पाउस के परिवार से रिलेटेड कोई चलाचल संपत्ति से रिलेटेड कार्य पेंडिंग है तो इस समय में उसे करने से लाभ प्राप्त हो सकता है। इस समय उनसे परेशानियों के बाद, परंतु कुछ परेशानी अवश्य आएगी। और अगर आपको कोई वारसी संपत्ति प्रॉपर्टी यहाँ पर प्राप्त होने वाली है तो इस समय में आप उसे प्राप्त करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद तीन चार जून का समय, ये जो समय रहेगा ये समय आपको लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रैवल कराने वाला रहेगा। ट्रैवल करने से आपको लाभ होगा। हो सकता है कोई रिलीजियस ट्रैवल करने जाए, रिलीजियस ट्रैवल करने से आपको लाभ हो। इसके साथ साथ ये समय राज्य शासन सरकार सत्ता से आपको नेम दिलाने वाला रहेगा। आप इस समय में यात्राओं का भरपूर लाभ प्राप्त करेंगे। इसके बाद पाँच छः जून का समय, पाँच छः जून का समय जो व्यक्ति अभी तक जॉबलेस है, जिन्हें जॉब प्राप्त नहीं हो पा रही है, इस डेट में अपनी जॉब के लिए लोगों से बात करें। इसके साथ साथ इस समय में जो भी मेल करना है, सीवी वगैरह इस डेट को अगर करते हैं तो अच्छे रिजल्ट मिलने की संभावना दिखाई देती है। और अगर जॉब ज्वाइन करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाए इस डेट में तो बहुत अच्छा रहने वाला है। अगर इस डेट में आप जॉब ज्वाइन करते हैं तो संभावना ये बनेगी कि आप इस जॉब में काफ़ी लंबा चल पाएँ। आपको समय समय पर सैलरी इंक्रीमेंट होना और आपका प्रमोशन होना यहाँ पर देखा जा सकता है। इसके साथ साथ जो व्यापारी वर्ग के लोग हैं, जो बिजनेस इत्यादि करते हैं, इस समय में अपने व्यापार के अंदर इस समय उन्हें नए व्यापार करने की अपॉर्चुनिटी प्राप्त होगी, परंतु तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बाद नया व्यापार स्टार्ट किया जाए। पिछले समय में इन्होंने काफ़ी आइडियाज़ इकट्ठे किए होंगे। आ, आप देखें बाईस अप्रैल दो हज़ार तेईस से पहले काफ़ी आइडियाज़ आपके पास आए होंगे कि इस तरह से व्यापार किया जाए, इस तरह से व्यापार करके धन प्राप्त किया जा सकता है। तो उन उपायों, उन आइडियाज़ को अब इम्प्लीमेंट करने का समय आएगा तीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस के बाद। अभी आपको अगर आपके पास आइडिया है, प्लान है, तो उसे रोक लेना चाहिए, जल्दी ना करें, जल्दबाजी में काम बिगड़ जाता है। ये समय आपको धन देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ आपने बिजनेस के लिए कोई प्लानिंग बनानी है और जिनका पुराना बिजनेस है प्लानिंग बना सकते हैं नए वाले, और जो जिनका पुराना बिजनेस चल रहा है इस समय में कोई प्रोडक्ट सर्विस ऐड करना चाहते हैं, कोई नया एम्प्लॉय हायर करना चाहते हैं, उसे हायर करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं, समय लाभदायी रहेगा।
इसके बाद इसके बाद सात आठ जून का समय, ये जो समय रहेगा इस समय में आप देखेंगे आपके पास, इस समय में आप देखेंगे कि आपके पास है एक चीज़, पाँच छः जून में आपके पास धन का भी आवागमन होगा। कार्य व्यवसाय से आए या कैसे भी जॉब से आए, आपके पास धन का आवागमन होगा। इसके बाद सात आठ जून का समय, ये जो समय रहेगा इस समय में आप अपने धन को संचय करने का प्रयास करेंगे। R D F D insurance policy में आप धन संचय करें, मित्रों के साथ कोई पार्टी इत्यादि करके आप आनंद का अनुभव प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद नौ दस जून का समय, नौ दस जून का समय आपको थोड़ा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। ये समय आपका खर्चों से भरा हुआ समय है, इस दिन आपका खर्चा होना है, ये बात पक्की आप मान के चले। इस समय में आपका कुछ धन या तो अपने स्वयं की हेल्थ के लिए या आपके परिवार के किसी सदस्य या अपने मित्र की किसी की हेल्थ के लिए मेडिकल, मेडिसिन, हॉस्पिटल इत्यादि पर खर्च होता दिखाई देता है। इसके साथ साथ इस समय में आपको थोड़ा सा मेंटली स्ट्रेस यहाँ पर मिलने वाला है, उससे आप बचकर रहें। इस समय में आप डोनेशन इत्यादि का कार्य करें, जितना ज़्यादा दान पुण्य आप करेंगे उतना ज़्यादा आप निगेटिव समय से आसानी से बच करके निकल पाएंगे। इस समय भी किसी की जमानत ना लें। इसके साथ साथ आप इस समय में सभी प्रकार से दंड बंधन कारागार से बचकर रहने का प्रयास करें, अदरवाइज इस समय में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। किसी की जमानत ना लें। इसके बाद तेरह चौदह जून का समय, ये जो समय रहेगा ये समय आपको आनंद देने वाला रहेगा। आप इस समय में काफ़ी खुश रहेंगे और इस समय में अपने अच्छे परिवार, अपने अच्छे सामान, जो भी आपका सामान है, ड्रेसिंग सेंस इत्यादि जो भी चीज़ें आपके पास है, आप उन सब चीज़ों का निरीक्षण करेंगे और अपने पिछले समय में क्या गलतियाँ की उन्हें आप सही करने का प्रयास करेंगे और आगामी भविष्य के लिए एक योजना बनाएंगे जिसके माध्यम से आप अपने इस समय को और आने वाले समय को उत्तम और यादगार बना पाएंगे। तो ये था मीन लगन के लिए, पाइसेस असेंडेंट्स के लिए monthly prediction. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बने रहने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।